स्टूडेंट्स, ये है पॉजिटिव चार्ज का electric field. अगर मैं electric field के अलोंग जाने लगूं किसी भी डायरेक्शन में, तो सवाल यह है कि potential का क्या होगा, मतलब potential कम होगा या ज्यादा होगा in the direction of electric field. अब अगर हम अपना लॉजिक लगाएँ कि क्योंकि जैसी हम चार्ज से दूर जाएँगे electric field तो कम होता है, तो potential को भी कम होना चाहिए, क्योंकि पिछले लेक्चर में हमने देखा था जहाँ भी electric field होता है potential भी होता है। दूसरा हमें यह भी पता है कि डिस्टेंस, डिस्टेंस से potential का इनवर्सली प्रोपोर्शनल का relationship है। जैसे ही आप चार्ज से दूर चले जाओगे potential भी कम होगा, तो उसके हिसाब से potential को भी कम होना चाहिए। लेकिन जब तक हमारे पास कोई प्रॉपर mathematical मॉडल नहीं आता तब तक हम electric field और potential के बारे में कुछ नहीं कह सकते, है ना। तो इनके relationship को जानने के लिए हमको एक mathematical मॉडल बनाना पड़ेगा, वही हमें यह बताएगा कि what is the relationship between electric potential and electric field. लेकिन उसको समझने से पहले हमको एक कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, वो कॉन्सेप्ट है इक्विपोटेंशियल सरफेसेस। क्या होते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेसेस? तो let's start the concept of equipotential surfaces. देखो अभी आपको ये, ये दो बिल्डिंग दिख रही होंगी, इसमें आप देखना पहला कैरेक्टर एक मूवमेंट लेगा, ये गया सीधा, और दूसरा कैरेक्टर देखना ये गया नीचे। अगर मैं आपको ये बोलूं कि दोनों केसेस में, मतलब उसने तो सीधी मूवमेंट ली थी, टेरेस, टेरेस से टेरेस पे ही चला गया, है ना, और उस वो एक स्टोरी नीचे उतर आया। अगर मैं आपसे ये बोलूं कि किस केस में वर्क डन ज्यादा लगेगा, या आपको ये बोलूं कि दोनों ही केस में वर्क डन बराबर है, या मैं आपको ये बोलूं कि दोनों ही केस में वर्क डन नहीं लगेगा, है ना, तो ये एक्चुअली किस चीज की ओर इशारा कर रहा है? ये इशारा कर रहा है अब हमारे अगले कॉन्सेप्ट की ओर, जो हमको इसी तरह से समझने पड़ेंगे। जैसे ये इसका सरफेस रहा सेम, लेकिन इसका सरफेस हो गया चेंज, तो अब हम इसकी जगह लेंगे एक चार्ज। अब देखो चार्ज क्या कह रहा है, ये मेरे पास कुछ सरफेसेस हैं, वन टू थ्री फोर, मेरे पास चार सरफेसेस हैं और एक चार्ज है। पहले आप इस चार्ज को देखो, इस वाले को। अब मैं क्या करूँगा, इस चार्ज को एक सरफेस से दूसरे सरफेस पे लेके आऊँगा, ये आ गया। अब आप इस चार्ज को देखो, अब मैं क्या करूँगा, इस चार्ज को सेम सरफेस पे घुमाऊँगा, ये आ गया, ये सेम सरफेस पे आया ना, जैसे पिछली बार अपने बिल्डिंग में देखा था, वो एक ही टेरेस पे रहा, है ना, उसने मूवमेंट तो की लेकिन एक ही टेरेस पे रहा। दूसरे वाले ने स्टोरी चेंज कर ली थी, जैसे इसने स्टोरी चेंज कर ली। अब वर्क विल बी डन, मतलब इस केस में, जिस केस में एक चार्ज एक सरफेस से यहाँ पे आ गया, वर्क विल बी डन, लेकिन यहाँ पे सेम सरफेस पे ही एक चार्ज आया और नो वर्क डन। ये क्या चक्कर है, यहाँ वर्क डन कैसे हो गया और यहाँ वर्क डन क्यों नहीं हुआ? यही कॉन्सेप्ट है इक्विपोटेंशियल सरफेस का, ठीक है। अब देखो मेरे पास वही सरफेसेस हैं, अब इनके बीच में से मैंने electric field को पास करवा दिया, ठीक है। अब ये है electric field. अगर मैं इन सरफेसेस की ओरिएंटेशन बिल्कुल अपनी ओर कर दूं तो मुझे कुछ ऐसे दिखेंगे। देखो सेम electric field दिख रहा है और सरफेस कुछ ऐसे दिखेंगे। ये लाइंस, ये जितनी भी लाइंस हैं, आपको ये ब्लू लाइंस, डॉटेड लाइंस दिख रही हैं, vertical lines, all vertical lines are equipotential surfaces. ये होते क्या हैं? एक्चुअली इक्विपोटेंशियल सरफेस वो सरफेस होते हैं जिन पे potential सेम होता है, मतलब एक सरफेस पे potential will be same. ये देखो, जैसे ये सरफेस है तो potential will be same, अब जहां मर्जी चार्ज को घुमाते रहो potential will be same. लेकिन जैसे ही आपने एक सरफेस से दूसरी सरफेस पे ऊपर जंप लगाई तो वर्क will be done, क्योंकि potential चेंज हो गया, ठीक है। समझ में आई बात? तो all vertical lines are equipotential surfaces, सारे मेरे पास इक्विपोटेंशियल सरफेसेस हैं। ये देखो पॉजिटिव चार्ज की वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस कुछ ऐसे बनेंगे। ये देखो, ये जितने भी ऑरेंज कलर के डॉटेड सर्कल्स हैं, ऑल आर इक्विपोटेंशियल सरफेसेस। मैं आपको ऐसे विजुअलाइज करवाता हूं। आपने वो देखी है सेलोटेप? सेलोटेप के अंदर बिल्कुल सेंटर में इमेजिन करो एक पॉजिटिव चार्ज पड़ा है, उस सेलोटेप के जो, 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 अ, आप सेलोटेप की वो देखते हो जो, अ, वाइंडिंग्स होती हैं वो इसके ऊपर ऊपर घूम रही हैं। तो ऐसे ही इक्विपोटेंशियल सरफेस को इमेजिन कर सकते हो। ये सारे इक्विपोटेंशियल सरफेस वैसे ही हैं, फर्क सिर्फ इतना है कि इक्विपोटेंशियल सरफेस जैसे आप चार्ज से दूर जाओगे इक्विपोटेंशियल सरफेसेस में डिस्टेंस आता रहेगा। ये देखो पहले थोड़ी क्लोज है, थोड़ी और दूर गया, और दूर चला गया, थोड़ी और दूर गए, काफी दूर चला गया, क्योंकि इक्विपोटेंशियल सरफेसेस चार्ज से जितने आप दूर जाओगे वीकर होते चले जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, ठीक है। समझ में आया? ये है equipotential surface due to a positive charge. Okay, properties of equipotential surface. ये इक्विपोटेंशियल सरफेसेस की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? देखो सबसे पहली प्रॉपर्टी, सबसे पहली प्रॉपर्टी ये है कि no work is done in moving a test charge over an equipotential surface. अगर आप इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर किसी भी चार्ज को रखोगे या मूव करवाओगे कोई वर्क डन नहीं होगा। अब आपको समझ में आया कि जो हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि एक ही सरफेस के ऊपर वो जो ब्लू वाला सरफेस था उसी सरफेस के ऊपर एक चार्ज मूव कर रहा था and no work was done, ठीक है। दूसरा, electric field is always normal to EPS at every point, मतलब भी इक्विपोटेंशियल सरफेस, जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा वो electric field लाइन के हमेशा परपेंडिकुलर होगा, ऑलवेज परपेंडिकुलर, ठीक है। मैं आपको दिखा भी देता हूं कैसे। आ, ये देखो ये परपेंडिकुलर है, ये देखो ये सारा परपेंडिकुलर सरफेसेस है, ये देखो और भी दिखा देता हूं, आ, ये देखो ये देखो, ये परपेंडिकुलर है, ये सारे परपेंडिकुलर है। ठीक है, समझ में आया? ओके, आगे चलते हैं। Equipotential surfaces are closer together in the region of strong field and farther apart in the region of weak field. मैंने, अ, जो मैंने आपको अभी, अभी समझाया था, अगर तो electric field स्ट्रांग है तो इक्विपोटेंशियल सरफेसेस काफी क्लोज क्लोज होंगे, लेकिन जैसे जैसे electric field कमजोर होता चला जाएगा इक्विपोटेंशियल सरफेसेस में दूरी बढ़ती चली जाएगी। और लास्ट में no two equipotential surfaces can intersect each other. जैसे आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, no two electric lines of force can intersect each other, ऐसे ही इक्विपोटेंशियल सरफेस भी आपस में इंटरसेक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, समझ में आया? ओके, ये देखो, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछे कि यूनिफॉर्म electric field के इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे होंगे, तो आप ऐसे बना सकते हो। ये ब्लू लाइंस क्या है, electric field, और ये जो ऑरेंज वाली लाइंस हैं ये हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस। देखो सबके सब क्या है, 90 डिग्री पे। ठीक है, समझ में आया? ओके, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे कि दो चार्ज मैंने भाई इकट्ठे रख दिए, जैसे डाइपोल बना दिया, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसे होंगे? ये देखो, बिल्कुल चार्ज के पास इक्विपोटेंशियल सरफेस थोड़े, अ, पास पास होंगे और दूर जाने पे ये आपस में भी दूर होते चले जाएँगे। और ये है लाइन इक्विपोटेंशियल सरफेस की इक्वेटोरियल लाइन। इसीलिए इस पे आप चार्ज को जहाँ मर्जी मूव करवाओ, वर्क डन नहीं होगा। ठीक है, समझ में आया? ओके, अब any surface that has the same potential at every point is called equipotential surface. ऐसा कोई सरफेस हो जिसपे potential हर जगह सेम हो, उसको बोलते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस। मैं आपको एक चीज और बता दूँ, अ, ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। आप अगर पूछोगे कि जैसे ये वाला सरफेस है, मान लो ये वाला सरफेस देख रहा हूँ, आप कहोगे अगर मैं चार्ज को यहाँ से यहाँ ले आऊँ तो क्या वर्क डन होगा? नहीं। अगर यहाँ से यहाँ ले आऊँ क्या वर्क डन होगा? नहीं। लेकिन अगर मैं चार्ज को यहाँ से यहाँ ले आऊँ तो क्या वर्क डन होगा? यस। लेकिन अगर मैं चार्ज को, अ, मान लो चार्ज यहाँ पड़ा है, यहाँ से घूम के मैं फिर वहीं ले आया, क्या वर्क डन होगा? नो, अब वर्क डन नहीं होगा। ठीक है, ध्यान रखना इसको। जैसे ही आपने इक्विपोटेंशियल सरफेस को चेंज किया, वर्क विल बी डन। लेकिन अगर आप सेम इक्विपोटेंशियल सरफेस पे चलते रहे, no work will be done. और आप एक इक्विपोटेंशियल सरफेस से चले, घूम घाम के फिर वापस उसी इक्विपोटेंशियल सरफेस पे आ गए, तो भी वर्क डन नहीं होगा। ठीक है, समझ में आया? ओके, चलो अब देखते हैं रिलेशनशिप। अब देखो ये पॉजिटिव चार्ज है, इसकी फ्लक्स बाहर जा रही है। अब इस चार्ज को मैं इस तरफ लेके आऊँगा तो इसका electric field इस चार्ज को रोकेगा। ठीक है, ये है सिचुएशन।
तो ये रहा मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज। अब इस छोटे से चार्ज क्यू नॉट को मैं इसकी तरफ लेके आऊंगा, ये आ गया, ठीक है। अब इसको गायब कर देते हैं। अब जैसे ही मैं इसको इधर लेके आ रहा था तो रास्ते में मुझे दो पॉइंट्स मिले, ए बी, ठीक है, ए बी पॉइंट मिले। अब इसका डिस्टेंस है, मान लो छोटा सा डिस्टेंस है डी आर, या डिस्प्लेसमेंट है डी आर वेक्टर, ठीक है, और जो electric field है वो इस तरफ जा रहा है, मतलब टुवर्ड्स दी राइट जा रहा है। मान लो ए पे potential है वी और बी पॉइंट पे है potential V plus dV, slight difference. आप पूछोगे V माइनस डीवी क्यों नहीं है, हाँ ठीक है, वो हमने इसलिए नहीं लिया क्योंकि माइनस समटाइम्स क्रिएट कॉम्प्लेक्सिटी, इसलिए हमने यहां पे प्लस ले लिया ताकि हम ये देख सकें कि potential चेंज कैसे होता है। हम, हमने यहां पे सिर्फ इतना एज्यूम करके चला है कि potential स्लाइट सा चेंज हो गया, बिल्कुल स्लाइट चेंज हो गया, इसलिए हमने यहां पे लिखा V plus dV, ठीक है, समझ में आया? ओके, चलिए now external force required to move the test charge Q naught without acceleration against electric field E vector. आपको पता ही है, जैसे ही आप किसी पड़े हुए चार्ज, जो चार्ज कहीं पर रखा हुआ है, अगर उसके electric field में बाहर से किसी चार्ज को लेके आओगे तो पेरेंट जो चार्ज होगा उसका electric field दूसरे चार्ज को रोकेगा, है ना। रोकने के लिए क्या लगाएगा? फोर्स। तो फोर्स होगी F vector is equal to Q naught into E vector. Work done required to move charge from A to B, A से बी तक लाने के लिए कितना वर्क डन करना पड़ा? W is equal to F D R होता है, एफ की वैल्यू यहां पुट करो, ठीक है, इंटू डी आर, ये है स्केलर फॉर्म में, ठीक है, स्केलर फॉर्म में। Let it be question number one. Work done तो ये भी होता है charge into potential difference. Charge कौन सा लेके आए हो? Q naught. Potential difference कितना है? VB minus VA, final minus initial, है ना। तो ये रहा क्यू नॉट और वीबी माइनस वीए को बना दिया हमने dV, small change in potential difference. अब जैसे हमने इक्वेशन वन और टू को इक्वेट किया तो हमें मिला E is equal to minus dV by dr। ये मिला हमें relationship between electric field and electric potential. पर ये कैसा relationship है? E is equal to minus dV upon dr। इसके लिए आपको कैलकुलस की थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। अब इस इक्वेशन को हम अच्छे से समझते हैं, अब बड़े ध्यान से समझना। तो मेरे पास आया E is equal to dV minus dr, है ना, और sorry minus dV by dr। इस dV by dr को बोलते हैं potential ग्रेडियंट। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर आप electric field में के अंदर हो, सपोज आप electric field के अंदर प्रेजेंट हो और आप अपनी पोजीशन को चेंज कर रहे हो, तो जैसे आपने डिस्टेंस चेंज किया there will be a change in potential also. तो जब भी कोई quantity with respect to distance change होती है उसको साथ लगा देते हैं ग्रेडियंट। जैसे मान लो वेलोसिटी चेंज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू डिस्टेंस तो होगा वेलोसिटी ग्रेडियंट। अगर आप, अगर प्रेशर चेंज हो रहा है with respect to some position या डिस्टेंस तो बोलेंगे प्रेशर ग्रेडियंट, ठीक है, समझ में आया? तो ग्रेडियंट लगा देते हैं साथ। तो ये क्या बना? Minus dv by D R, तो ये बना potential ग्रेडियंट। अब समझने वाली बात क्या है, ये देखो negative sign negative sign shows that direction of electric field is in the direction of decreasing potential सबसे पहली बात, इसका मतलब जिस डायरेक्शन में electric field है, किस डायरेक्शन में electric field electric field की डायरेक्शन होती है फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव इसका मतलब अगर आप पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ़ जाओगे potential कम होगा। ठीक है, देखो, पहले नियम कुछ कह सकते थे, अब हमारे पास mathematical मॉडल आया। mathematical मॉडल ने हमें यह बताया कि in the direction of electric field potential will decrease कम होगा। दूसरा electric field at any point is equal to negative of potential gradient at that point ये इस इस इक्वेशन की ऐसे समझ रहे हो डेफिनेशन है। Electric field at any point is equal to negative of potential gradient at that point वहाँ पे उतना ही electric field होगा किसी भी पॉइंट पे जितना वहाँ potential ग्रेडियंट होगा। ठीक है, समझ में आया? ओके, आगे चलते हैं। अब देखो, क्योंकि मेरे पास आ गया E is equal to minus dV by d r अब मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूँगा तो मुझे ऐसा लिखना पड़ेगा। dV is equal to minus of E vector dot d r vector. Now integrating both sides, v1 to v2, r1 to r2, और अगर मैं r1 को ले लूँ इन्फिनिटी तो वहाँ पे v1 हो जाएगा ज़ीरो। ऐसा क्यों? क्योंकि इन्फिनिटी पे potential कितना होता है? ज़ीरो। तो मेरे पास इक्वेशन आएगी v into r vector, मतलब v is a function of r vector is equal to minus of integral from infinity to r vector is E vector dot dr vector. ये इक्वेशन ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस इक्वेशन को मैं समझाता हूँ, देखो इसको क्या समझना कैसे है, ये बड़ी टेक्निकल इक्वेशन है। इसका मतलब ये है कि electric field के अंदर अगर आप अपनी मूवमेंट या चार्ज की मूवमेंट करोगे from infinity to some r vector, कोई पोजीशन, अगर आप electric field के अंदर किसी चार्ज को इन्फिनिटी से आर पोजीशन तक मूव करवाओगे तो आपको मिलेगा potential एट that point. तो वहाँ पे आपको potential भी मिल जाएगा, लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है कि मिलेगा आपको नेगेटिव में। ठीक है, समझ में आया? ओके, नाउ ये तो हो गया काफी mathematical, थोड़ा हैवी काम हो गया। लेट्स विजुअलाइज द कॉन्सेप्ट. ठीक है, विजुअलाइज करते हैं। कैसे विजुअलाइज करोगे? देखो मेरे पास है एक electric field, तो ये है डायरेक्शन ऑफ electric field, क्योंकि इस तरफ है पॉजिटिव चार्ज और इस तरफ है नेगेटिव चार्ज, और electric field की डायरेक्शन होती है फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो इस तरफ है electric field, ये देखो इधर। ठीक है, अब ये है मेरे पास क्या है ये सारे, ये ब्लू लाइंस क्या है? इक्विपोटेंशियल सरफेसेस। इसमें मैंने दो सरफेस एज्यूम कर लिए, सरफेस वन, सरफेस टू, ये दोनों इक्विपोटेंशियल सरफेस हैं। ये है मेरे पास कोई चार्ज, सिंपल कोई चार्ज है। अब इस चार्ज को मैं इन दोनों सरफेसेस में के अंदर मूव करवाऊँगा, जिसमें है distance delta x, very small distance. ठीक है, ये करवा दिया मूव, हो गया मूव। अब देखो ये डेल्टा एक्स डिस्टेंस मूव हुआ पार्टिकल, और mathematical इक्वेशन मुझे क्या बताती है कि डेल्टा वी मतलब change in potential is equal to minus of E into delta x. मतलब अब आप ये बताओ कि Electric field की डायरेक्शन में जाते हुए potential कम होता है, ये मैं पता है। आप मुझे ये बताओ, इन दोनों में से वन और टू में से कौन सा equi potential surface higher potential का है और कौन सा लो potential का है? सबसे पहले मुझे ये बताओ, इन दोनों में से कौन सा सरफेस हाई potential surface है, वन या टू? आपका आंसर इस चीज को तय करेगा कि आपको यह कॉन्सेप्ट समझ में आया है या नहीं। मैं दोबारा से क्वेश्चन पूछता हूं, वन और टू में से कौन सा equipotential surface higher potential का है, वन या टू? तो आंसर है one is at higher potential and two is at lower potential. ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि mathematical इक्वेशन हमें यह बताती है कि in the direction of electric field, in the direction of electric field potential will decrease. मतलब अगर मैं लेफ्ट से राइट की तरफ जाऊंगा तो potential कम होगा, उसके हिसाब से ये वाला लोअर potential पे होना चाहिए, मतलब ये वाला तो और भी कम potential पे होना चाहिए। जिस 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 हिसाब से आप electric field की तरफ बढ़ते चले जाओगे potential will keep on decreasing. ठीक है, समझ में आया? ओके, अब जाते जाते this is the change in voltage V between two equipotential lines in a uniform field of magnitude E separated by x। मतलब ये delta V change in potential difference है equipotential surface के अंदर, ठीक है, जो आपस में डेल्टा x या x दूरी पे होते हैं। दूसरा, if we move in the direction of the field by distance x, potential will decrease. अगर आप electric field की डायरेक्शन में जाओगे तो potential कम होगा, लेकिन अगर आप electric field से उल्टे चल पड़े, मतलब if you move from negative to positive, तब वहां electric field बढ़ने लग जाएगा। ठीक है, समझ में आया? तो स्टूडेंट्स ये था आज का lecture. I hope the relationship between electric potential and electric field आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा, आपने विजुलाइज भी किया होगा। नेक्स्ट लेक्चर लेके जल्द हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए stay safe and good bye. और जल्द ही न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स पे भी मैं लेक्चर लेके आ रहा हूं। Stay safe.